महज पंद्रह दिन के अंदर वडोदरा ने आज दूसरा बहादुर पुत्र गंवा दिया है। पहले मोहम्मद आरिफ की शहादत के बाद अब border security force के पुलिस इंस्पेक्टर संजय साधु का ने शहादत मोल ली है। हम मौजूद हैं यहाँ उनके घर पर, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि उनका मृतदेह यहाँ पर लिटाया गया है। कल गार्ड ऑफ ऑनर के साथ उनको यहाँ पर रखा गया है और आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हजारों की संख्या में लोग यहाँ पर उमड़ पड़े हैं और उनको श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। आपको ज्ञात हो कि संजय साधु काफ़ी बाहोश पुलिस अफसर थे और उन्होंने जब बांग्लादेश बॉर्डर पर पशु तस्करी पर गश्त लगाते हुए उन्होंने शहादत मोल ली थी। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो लोग नारेबाजी कर रहे हैं यहाँ पर संजय संजय की शहादत को याद कर रहे हैं और हम आप हम आ, हम यहाँ पर जो कुछ लोग मौजूद हैं हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार ये संजय साधु की जो शहादत है उनको आप किस नज़रिए से देखते
ऐसे तो ये देखा जाए तो बहुत दुख की घटना है और बड़ौदा के लिए ये दूसरा बेटा आज शहीद हो रहा है, यानी कि हर एक नौजवान जो है वो नौजवान को एक प्रेरणा मिलने वाली है कि देश के लिए हर एक न्यौछावर करने वाले बड़ौदा शहर है। आज उसकी एक अलग से पहचान हो गई है कि बड़ौदा यानी नौजवान यहाँ से ही शहीद होते हैं।
हैं? जी आ, मैं आपसे ये भी जानना चाहता हूँ, आप यही इलाके आपके इलाके का ये बहादुर जवान था, तो अब उनके जो परिवार है उनके लिए क्या क्या व्यवस्था करने का सोचा है प्रशासन?
ऐसे तो देखा जाए तो मुझे लगता है कि ये परिवार के लिए इतनी दुखद घटना है, क्योंकि पूरे परिवार के अंदर यही एक बहादुर जवान था जो कि उन्होंने ठान ली थी कि मैं देश के लिए कुछ कर पाऊंगा। और मैं तो ऐसा सोचता हूं कि ये बड़ौदा शहर के जो कॉरपोरेशन है वो गुजरात सरकार और जो देश की जो सरकार है वो सभी उनके लिए आज आगे आए, ऐसी मेरी विनती है सब।
तो पशु तस्करी को रोकने के लिए संजय साधु ने जो शहादत दी है, आज भले ही वो पंच महाभूत में लीन हो जाएंगे मगर उनकी शहादत ताउम्र याद रहेगी। कैमरामैन जितेंद्र राजपूत के साथ वशिष्ठ शुक्ल, gujarat tak.